राधे Krishna. तो आज मैं यहाँ पर लेता हूँ आपके कमेंट्स जो कि आपने शनिवार की वीडियो में किए थे। मैं उस समय पर ले नहीं पाया था, वीडियो बना नहीं पाया था, लेकिन मैं उसके लिए आज वीडियो बना रहा हूँ। जो भी वीडियो मैं शनिवार को अपलोड करता हूँ और जितने भी कमेंट्स आप मुझे करते हैं, मैं कोशिश करता हूँ कि अगले दिन या फिर उस अगले दिन मैं आपके सभी कमेंट्स का रिप्लाई करूँ। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इसमें कई कमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। 112 कमेंट है, मैं कोशिश करूँगा कि सभी के सभी कमेंट ले सकूँ। तो sir ji, can I use amla in place of lemon in this juice as I have severe hair fall also? जी हाँ, बिल्कुल आप लेमन यूज़, लेमन की जगह आप आंवला यूज़ कर सकते हैं। आंवला बालों के लिए बहुत अच्छा है। तो जो लोग पूछते हैं कि डॉक्टर साहब हमें सफ़ेद से काले बाल करने हैं तो आंवला खाइए, कच्चा आंवला खाइए, ठीक है, या फिर आंवले का जूस बना के पी लीजिए। ये बेस्ट है बालों के लिए और आपकी आंखों की रोशनी के लिए और आपकी स्किन के लिए, हर चीज़ के लिए। Sir, since I watch your videos, I start taking neem juice since May month, but I can't see any effect. Sir, only 5% change I saw, sir. ठीक है, तो देखिए अभी 5% आपको फ़र्क लग रहा है, ये अच्छी बात है। मैं तो आपको 3 महीने बोल के चलता हूँ कि कम से कम 3 महीने आपको फ़र्क देखने में लगेगा। अगर आप कुछ भी कर रहे हैं तो आप जारी रखिए, आपको फ़र्क अवश्य लगेगा। और जितनी भी सारी चीज़ें मैंने आपको बता रखी हैं, इसके अलावा, जूस के अलावा, वो सभी चीज़ें आप कीजिए। मैंने 21 दिन तक ये जूस पिया। मैंने धनिया लीफ की बजाय मैंने गुआवा लीफ डाले थे और तुलसी के जगह सदाबहार के पौधे की 5 पत्ते यूज़ किए थे। मुझे सच में बहुत फ़र्क लगा अपनी स्किन के टेक्सचर में और स्किन पहले से काफ़ी हेल्दी और स्मूथ हो गई है। आ, बहुत धन्यवाद भाई, आप बहुत अच्छी वीडियोस बनाते हैं pigmentation को क्योर करने के लिए। अगले कमेंट पूछा है कैसे बनाना है, क्या करना है। आ, अच्छा, फिर इन्होंने लिखा है कि भाई नहीं वो गॉड है। <laughs> ऐसा कुछ नहीं है। देखिए मैं भी आ, केवल एक चिकित्सक हूँ जो कि मैं केवल आ, जो मेरा काम है मैं केवल मैं वो कर रहा हूँ, आप लोगों की मदद कर रहा हूँ, जो मुझे मेरे जो मेरा काम है और कुछ नहीं है। तो यहाँ पर इन्होंने सदाबहार के पत्ते यूज़ किए और धनिए की जगह इन्होंने आम के आ, अमरूद के पत्ते यूज़ किए। ठीक है, ये अच्छी बात है। देखिए इसका क्या है कि जैसा आप खाएंगे अन्न वैसा होगा तन। अगर आप ब्रेड खा रहे हैं तो आपकी स्किन ब्रेड के जैसे ही हो जाएगी, और अगर आप पत्तियां खा रहे हैं तो आपकी स्किन फिर पत्तियों की तरह हो जाएगी, उतनी ही ताज़ा, उतनी ही खूबसूरत। तो आप खुद सोचिए कि अपना खाना बहुत ध्यान से चुनिए आप। अगर आप कोई भी हरी पत्ती खाते हैं, जैसे सर्दियों में पालक आना शुरू हो जाएगा, तो जब आप पालक खाएंगे है ना, तो पालक से भी आपकी स्किन बहुत अच्छे से हेल्दी हो जाएगी। तो सर्दियों में हम आपकी डाइट को चेंज करेंगे, तो ध्यान रखिएगा कि इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है।
This use this is use for thyroid patient. जी हाँ, आप वो जो जूस है वो थायराइड पेशेंट भी यूज़ कर सकते हैं। Very nice information sir, thank you. Thanks sir, आप भगवान के रूप में हमारे लिए हैं, मैं सिर्फ अपना काम कर रहा हूँ, कुछ और नहीं। Thank you sir, thank you sir ji. Uh, sir, hormone imbalance and PCOD की वजह से pigmentation है, क्या इस जूस को pigmentation चली जाएंगी? देखिए, ये जो जूस है आपके जो आपका पित्त इम्बैलेंस है उसको ठीक करने में मदद करेगा, ठीक है। और अगर आपके शरीर के अंदर इतनी हीलिंग कैपेसिटी है कि वो खुद को खुद ठीक कर सकता है, तो इस जूस के साथ में आपकी पीसीओडी भी जाएगी, आपके हार्मोन्स भी बैलेंस होंगे और आपकी pigmentation भी जाएगी। अगर नहीं है तो फिर आपको थोड़ी सी दवाई की आवश्यकता होगी। फेशियल हेयर पर कोई वीडियो बनाइए प्लीज़। देखिए, फेशियल हेयर दो वजह से आपको आते हैं, या तो आपके हार्मोन डिस्टर्ब हो या फिर आपने स्टेरॉइड क्रीम यूज़ किए हों। जी हाँ, स्टेरॉइड क्रीम यूज़ करने से जिसके अंदर कोजिक एसिड होता है, जिसके अंदर ट्रेटिनोन होता है, जिसके अंदर हाइड्रोक्विनोन होता है, या फिर जिसके अंदर एट्रीब्यूटिक एसिड होता है, ये सभी चीज़ें आपके बेटनोबेट होता है, बीटामेथासोन होता है, ये सभी के सभी क्रीम आपके चेहरे पर हेयर बढ़ाने के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं। इनको मत लगाया कीजिए, ये आपके स्किन को ख़राब करते ही हैं, साथ में आपके चेहरे पर रुआ बढ़ा देंगे, यानी कि आपकी स्किन पर हेयर्स आ जाएंगे, फिर आप परेशान हो जाओगे। चलो इस एक बार को आप घी लगा के अपनी जो सेंसिटिव स्किन है उसको ठीक कर लोगे, लेकिन अपने चेहरे के बालों को कैसे ठीक करोगे आप? अगला कमेंट है, सर इस जूस के साथ नींबू भी लेना है क्या, क्योंकि आपने तुलसी के लीव ऐड किए हैं? जी हाँ बिल्कुल, आप ये नींबू आप ले, नींबू ही लेना है। और देखिए तुलसी के लीव अगर आप विंटर्स में लेना शुरू करेंगे तो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। थोड़ा थोड़ा भी लेना शुरू कर दिया। राधे कृष्णा सर जी, जो आपने जूस बताया, क्या उसको नींबू की जगह आंवला भी डाल सकते हैं? जी हाँ बिल्कुल डाल सकते हैं। Thank you sir, thank you sir, thank you. Radha Krishna sir ji, मैं भी पिछले एक महीने से आपकी नीम पुदीना नीम पुदीना धनिया वाला जूस ले रही हूँ और घी भी लगा रही हूँ, जिससे मेरी pigmentation काफ़ी लाइट हो गई है, बस कुछ ही परसेंट रह गई है। Thank you so much. मैं जूस तो डेली ले रही हूँ, बट मेरा क्वेश्चन ये है कि सर सुबह हम झाइयों वाले फेस पर डेली किस चीज़ से धोएं? आई I mean mean, बेसन से कुछ और। मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि किसी भी सस्ते साबुन से दस बारह पंद्रह रुपये का साबुन ले लीजिए, उसको बस एक बार इस तरह से कीजिए और उसको एक बार बस इस तरह से कर लीजिए और एंड आपका चेहरा वॉश हो गया। रगड़ना नहीं है चेहरे को, आपका जो अपर लेयर है उसको नहीं छीलना है आपको। सर क्या वात रोगी भी पी सकते हैं? जी हाँ बिल्कुल वात रोगी भी पी सकते हैं। सर फुल बॉडी को कम्प्लेक्शन साफ करने के लिए कुछ बताइए और उसकी कोई होम्योपैथी मेडिसिन है क्या? सारसा परीला और बर्बेरिस एक्यूफोलिया मैंने आपको बताया था, और फुल फुल बॉडी का कॉम्प्लेक्शन क्लियर करने के लिए ये जो जूस है इसको आप पीजिए।
Radhe Radhe sir, Radhe Radhe. Virgin coconut oil plus vitamin E tablet pigmentation वाली स्किन पर लगा के मसाज कर सकते हैं। केवल एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल लगाइए, विटामिन ई उसमें मिलाने की आवश्यकता नहीं है। इसके नीचे कमेंट भी आए हैं। सर क्या पीरियड के सात दिनों पर नीम जूस नहीं लेना है? जी हाँ, नहीं लेना है, पीरियड के दिनों में नहीं लेना है। Limcee five hundred Limcee five hundred tablet ले लेने से कितने मंथ में उसका रिजल्ट देखने, ये सब कुछ अपने आपकी बॉडी पर डिपेंड करता है कि लिमसी लेने के बाद में कितने समय में उसका रिजल्ट आपको दिखेगा, आपकी डाइजेशन पावर पर, आपके शरीर के अंदर कितना पित्त इम्बैलेंस है उस पर। ये कोई गणित नहीं है कि आपको बता दिया जाए कि नहीं पंद्रह दिन में ही आपको रिजल्ट दिखेगा। ये डिपेंड करता है आपकी बॉडी पर, आपकी हीलिंग की क्षमता पर, आपके स्ट्रेस फैक्टर पर, आपके हार्मोन्स स्टेटस पर, आपके एनवायरनमेंट पर और आपकी हीलिंग पावर पर और आपके डाइजेशन पर, आपका पित्त कितने अच्छे से बैलेंस आपके शरीर में उस पर, आपका स्ट्रेस फैक्टर कितना है उस पर, आपकी दिनचर्या पर, आप रात में सोते कब हैं उस पर, आप खाना किस समय खाते हैं उस पर, बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है कि विटामिन सी आपके ऊपर किस तरह से इफेक्ट करेगा। राधे सर, राधे राधे सर जी, मैं इंडिया के बाहर हूँ, मेरे पास काऊ का घी नहीं है तो मैं आंवला या पतंजलि का घी, अमूल्य पतंजलि का घी यूज़ कर सकती हूँ कस्तूरी हल्दी के साथ। आ, और सर ये नीम भी नहीं मिलता है, ओनली पुदीना के साथ करी पत्ता ले सकती हूँ। और पानी की क्वांटिटी कितनी रखनी है? पानी की क्वांटिटी अपने स्वाद के अनुसार रखनी है। और जी हाँ, आप ये घी आप लगा सकते हैं। क्या सर जूस प्रेगनेंसी में ले सकते हैं? जी नहीं, आप जूस को प्रेगनेंसी में नहीं ले सकते हैं, उससे कुछ ना कुछ नुकसान हो सकता है। हेलो सर, क्या pigmentation में मसाला वाले खाना खा सकते हैं, नॉनवेज खा सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल नहीं खा सकते हैं आप, मैंने मना किया था, नीचे रिप्लाई भी आया है, नहीं खाना है। Thank you sir, Radhe Radhe sir. Sir ये बताएं किस जूस में पानी कितना ऐड करना है, और आप कहते हैं कि खट्टा नहीं खाना है, पर लेमन तो खट्टा होता है। देखिए लेमन नेचुरल खट्टा होता है, तो नेचुरल खट्टा आप खा सकते हैं, बट आर्टिफिशियल खट्टा जो हम बनाते हैं वो नहीं खाना है आपको। आ, नमस्कार सर जी। सर कहीं वेरिकोसील पर भी वीडियो बनाइए। ठीक है, मैं बना दूंगा। सर मैं बेंगलोर से हूँ, पीरियड के टाइम पर जूस ले सकते हैं? नहीं ले सकते हैं। क्या chia seed, flax seed, sunflower seed, peanut butter ले सकते हैं? क्या मैं डेली ले सकती हूँ? प्लीज़ बताएं। ये जो जितने भी सीड हैं आप सर्दियों के मौसम में शुरू करना है, आपको गर्मी में शुरू नहीं करना। सर जी आ, सर मैं ये कह रही हूँ कि धनिया नहीं मिल रहा है और मुझे दस दिन हो गए हैं पीते जूस, बट अच्छा फ़र्क पड़ रहा है और रात को घी लगा रही हूँ, सुबह लार मुझे बहुत फ़र्क है सर। सर आ, ये बहुत लंबा कमेंट है, आप इसको पढ़ लीजिएगा, वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिएगा आप इस कमेंट को, वरना 112 कमेंट कंप्लीट नहीं होंगे। इनके बाद में स्माइल का चेहरा लग रहा है देख के कि ये इनका pigmentation में बहुत अच्छे से फ़र्क लग रहा है। जो तुलसी का जूस है, साथ में जो तुलसी ऐड करनी है वो विंटर्स में आपको ऐड करनी है। ओके सर, pigmentation के लिए कोई साबुन बनाना बता दीजिए। देखिए मैं साबुन मेरे को बनाना नहीं आता, लेकिन मैं ज़रूर आपको बताऊंगा। सर आपकी आवाज़ काफ़ी कम आती है। नहीं, शायद कम तो नहीं आती, आप ईयरफोन लगा के सुनेंगे तो काफ़ी अच्छी आवाज़ आपको आएगी। सर बार बार शीशा देखना चाहिए या नहीं? जी नहीं, बिल्कुल नहीं देख-, देखना चाहिए शीशा आपको बार बार, क्योंकि जब आप शीशा देखते हैं तो उसको एक साइकोलॉजिकल टर्म उसके लिए यूज होती, होती है, मिरर इफेक्ट। इसके लिए वीडियो मैं फिर कभी बनाऊंगा, मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी, लेकिन अभी और साइंटिफिक प्रूफ के साथ में आप लोगों के सामने मैं वीडियो लेके आऊँगा मिरर इफेक्ट पर, कि जब आप अपने शीशे को, आप अपने चेहरे को देखते हैं अपने शीशे में, तो किस तरह से मिरर इफेक्ट आपके चेहरे को ख़राब करता है। क्या सर जूस से वजन कम होता है? नहीं, वजन कम नहीं होता। सर थायराइड में pigmentation कैसे ठीक करें, प्लीज़ रिप्लाई। थायराइड में pigmentation को ठीक करना बहुत टफ होता है, लेकिन हम पहले थायराइड के लिए आपको डाइट बताएंगे, अपडेट करेंगे डाइट आपको, उसके बाद में फिर आपका pigmentation बड़े आराम से ठीक हो सकता है। राधे राधे सर जी। सर ग्रीन टी पी सकते हैं? मत पीजिए यार, मैंने आपको इतना अच्छा जूस बता रखा फिर भी आप ग्रीन टी के चक्कर में पड़ रहे हैं। राधे राधे सर जी, मैं तीन दिन से मैं जब विटामिन सी और ए ले रही हूँ तो पेट में जलन होती है, क्या करूँ? इसका मतलब जो आपकी स्टमक लाइनिंग है, यानी कि जो आपका स्टमक है जहाँ खाना स्टोर होता है, ये आपका कमज़ोर है, आपको भविष्य में जाके अल्सर की समस्या हो सकती है। तो इसलिए आप डॉक्टर को दिखाइए कि मुझे यहाँ पर जलन क्यों हो रही है, क्योंकि ये चीज़ें लेकर जलन नहीं होनी चाहिए, और आपको विशेष ध्यान देना पड़ेगा इस चीज़ के लिए तीन से छः महीने तक कि वो जलन आपकी बंद हो जाए। ठीक है, कर लीजिए आप इसको। राधे कृष्णा सर जी, मैं माधवी, मैं मेरा नाम माधवी है, मैं ये जूस अपने एक महीने से बताया था, मैं ले रही हूँ, मुझे बहुत फ़र्क पड़ रहा है। जूस पीने से दिन भर बहुत एनर्जी भी रहती है। क्या केवल नीम के पत्ते चबाकर ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं सर जी। राधे कृष्णा सर, हमारे घर के पास नीम का पेड़ नहीं है, हम क्या करें? आपके घर के पास नहीं होगा तो चार पाँच किलोमीटर के दायरे में तो होगा, वहाँ से आप ले आइए। सर इन पत्तियों को <clears throat> उबाल कर पी सकते हैं? जी नहीं, मैंने अपनी किसी भी वीडियो में नहीं बताया कि इन पत्तियों को उबाल कर पीना है, उबाल कर नहीं पीना है। राधे कृष्णा सर जी, हमें सारे दिन बाहर खेतों में काम करना होता है, अगर हमें अगर चल छाता लगा लेंगे तो काम कैसे करेंगे? बड़े बड़े ऐसे कि अब देखिए ये मैं क्या बता सकता हूँ आपको, क्योंकि देखिए धूप से तो बचाना ही है आपको। अब धूप से आप कैसे बचाएंगे ये आप खुद का दिमाग लगाइए कि आप धूप से कैसे बचाएंगे अपने चेहरे को, क्योंकि धूप से अगर नहीं बचाएंगे तो pigmentation नहीं जाएगा। सर मेरी pigmentation चौदह साल से है और मैं मार्च दो हज़ार बाईस से कोकोनट ऑयल लगा रही हूँ, अब मेरी pigmentation फट रही है, अब मैं क्या करूँ? आप जो भी कर रहे हैं करते रहिए, जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई है, वो घी लगाना, कोकोनट ऑयल लगाना, वो लार लगाना, वो डाइट फॉलो करना, वो नीम का जूस पीना, सब कुछ आप कीजिए और अच्छे से आपको फ़ायदा मिलेगा। Thank you sir. Miscarriage होने के बाद क्या ये जूस ले सकते हैं? जी हाँ बिल्कुल आप ले सकते हैं, मैंने I think इसके लिए अलग से वीडियो बना दी थी। सर मैं जूस की वजह सर मैं जूस की जगह नीम की छाल ले रही हूँ, मुझे थायराइड भी है, नीम की छाल कितने मात्रा में लेनी है? देखिए ये तो मैं फ़िलहाल नहीं बता सकता कि जो नीम की जो छाल है कितनी मात्रा में आपको लेनी है, लेकिन नीम की छाल से बेहतर नीम के पत्ते रहेंगे फ़िलहाल, क्योंकि नीम के पत्ते का सीजन भी है और ताज़ा ताज़ा आ रहा है।
डॉक्टर साहब मैंने आपको कितनी बार कमेंट की है, प्लीज़ रिप्लाई कर दो ना। सर सोप सूट नहीं करता फेस पर। अगर सोप सूट नहीं करता है तो देखिए आप सिंपल पानी से धो लीजिए या फिर हल्का सा बेसन यूज़ कर लीजिए, यही आपके पास में चारा है। बाकी मैं कुछ बता दूंगा आपको अगर भविष्य में मैंने कुछ ऐसी चीज़ें टेस्ट की कि आपको ये सेफ रहेगा आपके चेहरे पर लगाना, तो मैं आपको अवश्य बताऊंगा। सर क्या लौकी का जूस ले सकते हैं? बिल्कुल आप ले सकते हैं। सर राधे कृष्णा, मैं एक महीने से छः दिन से ले रही हूँ, पर मैं काला नमक नहीं डालती। ठीक है, मत डालिए। राधे कृष्णा, राधे कृष्णा, हाथ जोड़ के राधे कृष्णा। मसूर की दाल का पाउडर और राइस का पाउडर कब लगाना है? ये आप हफ्ते में दो या तीन बार लगा सकते हैं दिन में। राम राम सर जी। सर क्या धनिया विंटर में मिलता है? I think मिलता होगा विंटर में। सर फास्ट रखते हैं तो क्या पी सकते हैं? आप ये पी सकते हैं ना नीम का जूस, ये ये सभी चीज़ें पी सकते हैं क्योंकि ये तो पत्तेदार सब्जी, ये तो पत्ते पत्तियाँ हैं ना, ये टोटल वेजिटेबल है। हरे कृष्णा हरे कृष्णा सर जी, क्या घी में केसर मिलाकर लगा सकते हैं? घी में केसर मिलाकर, जी हाँ बिल्कुल आप लगा सकते हैं केसर मिलाकर, लेकिन आप जितना सिंपल रखेंगे चीज़ों को उतना अच्छा है। मेरी स्किन, मेरी सेंसिटिव स्किन है, जूस पिया आठ दिन से कॉम्प्लेक्शन डल हो गया है मेरा। देखिए सेंसिटिव स्किन का कॉम्प्लेक्शन स्टार्टिंग में डल होता है, अगर आप कुछ भी अच्छा करेंगे जो कि आपकी स्किन को हील करेगा, उससे कॉम्प्लेक्शन आपका डल ही होगा। Thank you बेटा जी, श्री कृष्णा। पीरियड के टाइम पर कितने दिन बाद जूस पीना है? कम से कम पाँच दिन बाद आपने शुरू करना है। राधे कृष्णा सर, ये आई ब्रो पर एक बहुत बड़ा दाना हो गया है, मेरे हस्बैंड कहते हैं कि नीम का जूस पिया है उससे हो गया। नहीं, नीम का जूस पीने से नहीं होगा, प्रॉब्लम कुछ और होगी क्योंकि नीम तो ठंडा होता है। सर जिसके जॉइंट प्रॉब्लम है क्या वो ले सकते हैं? जी हाँ बिल्कुल ले सकते हैं। सर घी सुबह लगाना, सर घी सुबह में लगा सकते हैं, रात में लगाना सबसे अच्छा है। सर कभी कभी चाय पी सकते हैं, मत पीजिए, आपका पित्त ही भड़केगा उससे। राधे कृष्णा सर, मेरे पेट में जलन रहती है, गैस भी बनती है, तो मैं जूस ले सकती हूँ? बिल्कुल आप ले सकते हैं, दिल बना के भेजा किसी ने। सर बीकासुल कैप्सूल कितनी टैबलेट ले दिन में, या एक सुबह एक दोपहर एक शाम को? राधे राधे सर जी। हाँ जी मैं पी रही हूँ जूस, मैंने फ़र्क है, तेरह ईयर तो मेरा pigmentation है, घी पे लगा रही हूँ, घर पे तैयार की किया है गाय का दूध गौशाला से लाकर। Thank you so much, बहुत अच्छी बात है। राधा कृष्णा सर, मैं थ्री मंथ का बेबी है जो कि ब्रेस्ट फीड लेता है, तो मैं विटामिन की गोली ले सकती हैं कि? जी हाँ बिल्कुल आप ले सकती हैं, जूस भी आप ले सकती हैं। आ, नमस्ते सर जी, नीम के जूस नहीं बना पाती, लेकिन मैं नीम की पाँच पत्ता पुदीने के बारह पत्ते चबाकर खाती हूँ, एक नींबू जस्ट पीती हूँ, धनिया अभी नहीं मिल रहा है और मैं ट्रीटमेंट लेना चाहती हूँ, कितना फ़ीस लगेगा? देखिए ट्रीटमेंट लेने के लिए आप assistant को कॉल कर लें दिए हुए नंबर पे, वो आपको सारी की सारी चीज़ें बता देंगे। सर आप कमेंट का रिप्लाई नहीं करते हैं, मैं देखिए मैं सबके कमेंट का रिप्लाई कर रहा हूँ आज। ओके राधे राधे सर, मेरा नाम रुचि है, मैं ग्वालियर से हूँ, ग्वालियर से। सनी डे नीम का जूस दिया था, आ, एक हफ्ते से मुझे कोई फ़र्क नहीं।
नीम और जूस पीने से गले में जलन पड़ती है। देखिए आपकी जो लाइनिंग है ना, ये ये कमज़ोर है, इसका ट्रीटमेंट आप पहले कीजिए। ओके, आपको जूस पी रही है, अगर आप उसको जलन हो रही है तो जो आपकी है स्टमक लाइनिंग है वो बहुत कमज़ोर है, उसका ट्रीटमेंट आप कीजिए, आपके लिए लाभदायक रहेगा। राधे राधे सर जी, दांतों में पायरे की प्लीज़ है कुछ बताएं। दांतों में पायरे के लिए है तो एक डाबर का मिसवाक टूथपेस्ट आता है, वो आप यूज़ कर लीजिए। एक आता है कलकेरिया फोर सिक्स एक्स, होम्योपैथी की दवाई है और बायो कॉम्बिनेशन अट्ठारह नंबर, ये आप रेगुलर लेंगे तो पायरे की समस्या आपकी ख़त्म हो जाएगी। दो तीन महीने आप लीजिए, पायरे की समस्या जो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी आपकी। कितने दिन तक पीना है? अभी आपको अक्टूबर तक पीना है, अक्टूबर नवंबर के फर्स्ट या सेकंड वीक तक। थैंक यू सर, मैं आपको बहुत ज़्यादा, आप गॉड हो मेरे लिए, आपकी वजह से मेरी jhaaiyan साफ़ हो गई हैं सत्तर प्रतिशत और jhaaiyan फट फटने लगी हैं। मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है। देसी घी लगाती हूँ, मॉर्निंग में सलाइवा लगाती हूँ, फेस वाली एक्सरसाइज करती हूँ। मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि मैं वेट करूँ थ्री मंथ का या फिर आपकी दवाई शुरू करूँ? ज़रूर रिप्लाई दीजिएगा। देखिए अगर आपको फ़ायदा लग रहा है, लाभ आपको मिल रहा है, तो आप कंटिन्यू रखिए इसी चीज़ को, जो भी कुछ चीज़ें आप कर रही हैं। अभी सत्तर प्रतिशत लगेगा, हो सकता है कि नब्बे प्रतिशत भी लग जाए, और नब्बे प्रतिशत लगेगा तो हो सकता है कि आपका ये खुद ही ठीक हो जाए। वेट कर लीजिए अभी आप इस चीज़ के लिए। ठीक है। आगे इन्होंने बहुत सारे कमेंट किए हैं नीचे, इनको लोगों ने पूछा है, ये मैं रीड नहीं कर रहा हूँ। सर एक जूस को पीरियड के टाइम लेना है कि नहीं? नहीं, पीरियड के टाइम नहीं लेना। लड़के पूरे तीस दिन तक नीम का जूस पी सकते हैं क्या जिन लड़कों को pigmentation है? जी हाँ, बिल्कुल आप ले सकते हैं पूरे तीस दिन तक। राधे कृष्णा सर जी, पहले मेरा चेहरा बिल्कुल ठीक था, ओनली पिंपल्स होते थे। एक फ्रेंड कहने पर मैंने स्टेरॉइड क्रीम सात ईयर तक लगाया, अब मैं दो ईयर हो गया है स्टेरॉइड क्रीम को छोड़े हुए। पहले चिक नोज रेड था, अब पूरा बटरफ्लाई की तरह बनी है मेलाज्मा। मुझे आपकी वीडियो वन मंथ हुआ है मिला, अब सब कुछ फॉलो कर रही हूँ। सर क्या मैं ठीक हो सकती हूँ? प्लीज़ रिप्लाई देना। मुझे सुसाइडल मुझे सुसाइड करने का दिल करता है, लेकिन मैं स्टेरॉइड दो ईयर से बंद कर रखा है, तो ये jhaaiyan तो ये जाएंगे कि नहीं? जी हाँ, आपकी बिल्कुल चली जाएंगी। उमा भाटी लुहार, उमा भाटी लुहार, ये बिल्कुल चली जाएंगी आपकी, आपको परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। नीचे एक सिस्टर ने कमेंट भी किया है, किरण यादव ने, आई थिंक किरण यादव का मैंने कमेंट पहले भी ले रखा है, इन्होंने कहा कि बिल्कुल ठीक हो जाएगी। जी हाँ, बिल्कुल ठीक हो जाएगी, आप घबराए ना। सत श्री अकाल सर जी, मैं पंजाब से हूँ। दुनिया धनिया तमिल दानई नाही साढ़े तुलसी, हाँ प्लीज़ रिप्लाई। तो नीम तो है, नीम आप लेते रहिए, बस आप सिंपल नीम आप लेते रहिए।
हेलो सर, मैंने आ, मेरे बच्चे की एज twenty one age twenty one है, वो बहुत ही दुबली है और स्किन भी ख़राब होती जा रही है। हम्म, छः महीने में शादी करनी है, प्लीज़ कुछ ऐसा बताइए कि शादी के बाद साइड इफ़ेक्ट ना हो। हम्म, देखिए अगर वो बच्ची दुबली पतली है तो पहले आप उसका ओवरऑल जो कंप्लीट है वो कंप्लीट चेकअप एक बार करा लीजिए कि प्रॉब्लम बच्ची को कहाँ है, उसके बाद में सही ट्रीटमेंट शुरू होगा। राधे राधे सर जी, सुबह सुबह पानी पीकर चाय लेने की आदत है फ्रॉम चाइल्डहुड, अदरवाइज़ फ्रेश होने में नहीं आता। देखिए अब ये तो आपको समस्या है ना, क्योंकि चाय आपके पित्त को भड़काती है, तो पित्त को तो हमें बैलेंस करना है आपके, तो कैसे करेंगे आप? सर तो सर तो पिए सर मेरी मम्मी बोलती हैं कि नीम गर्म होता है, नहीं नीम ठंडा होता है, आप कहीं भी सर्च कर लीजिए। मैं पंजाब से हूँ सर जी, नींबू से एलर्जी है, धनिया की पत्ती तो मिलती नहीं है। Thank you Radhe Krishna. चलो आपके 112 कमेंट आज मैंने ले लिया, तो रिकॉर्ड बन गया पूरा का पूरा। ये सभी के सभी कमेंट मैंने ले लिया, नीचे अब कोई कमेंट नहीं है उसके, ठीक है। बस मैंने जो रिप्लाई कर रखे थे लोगों ने, जैसे ये हैं और ये हैं, मैंने सारे के सारे छोड़ दिए हैं, बाकी आज तो मैंने सारे कमेंट ले लिया। तो चलिए मैं आपसे फिर किसी अन्य वीडियो मिलता हूँ। मैं प्रार्थना करूँगा कि आप सभी लोग स्वस्थ रहें, परमात्मा सभी का भला करे।